आज हम हिंदी की परीक्षा में पूछे गए व्याकरण के कुछ महत्वपूर्ण अलंकारों से संबंधित प्रश्न कर रहे हैं। इसमें सेट ए में आप देखिए, पहला प्रश्न है, हँसते हैं छोटे पौधे लघुबार। इसमें कौन सा अलंकार है, इसका नाम हमें बताना है, जो रेखांकित अंश है उसमें कि अलंकार कौन सा है। तो यहाँ पर अलंकार जो है वह है मानवीयकरण। मानवीयकरण अलंकार है क्योंकि पौधे को हंसता हुआ बताया है, यानी इंसानी रूप उसे प्रदान किया है। दूसरा जो है प्रश्न है, सेट ए का दूसरा प्रश्न है, कोई प्यारा कुसुम कुम्हला भवन में जो पड़ा है। इसमें अनुप्रास अलंकार है क्योंकि रेखांकित भाग में क वर्ण की आवृत्ति आप देख रहे हो, इसलिए इसका उत्तर है अनुप्रास अलंकार। सेट बी पर हम आ जाते हैं। इसमें पहला प्रश्न है, वह दीप शिखासी शांत भाव में लीन। कैसी दिख रही है, उसकी तुलना की गई है दीप शिखा की, तो यहाँ पर उपमा अलंकार हमें दिखाई दे रहा है। सेट बी में दूसरा प्रश्न है, नत नयन प्रिय क्रम रत मन। यहाँ पर नए वर्ण की आवृत्ति में अनुप्रास अलंकार हमें दिखाई दे रहा है, तो सेट बी के दूसरे प्रश्न का उत्तर है अनुप्रास अलंकार। सेट सी पर हम आ जाते हैं। इसमें पहला हमारा प्रश्न है, अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट उषा नागरी। यहाँ पर रूपक अलंकार है और सेट सी में जो है दूसरा प्रश्न हमारा है, सबकी सुविधा का भार किंतु शासन को। यहाँ पर स की आवृत्ति देख रहे हो, इसलिए उत्तर जो है वह है अनुप्रास अलंकार। सेट सी में दूसरे प्रश्न का उत्तर है अनुप्रास अलंकार। इसके बाद जो हमारे प्रश्न हैं, इसमें Haryana 2015 के बोर्ड के एग्जाम में ये प्रश्न पूछे गए हैं और सभी बोर्ड्स के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो इसमें सेट ए में पहला प्रश्न है, सुरुचि सुवास सरस अनुरागा। यहाँ पर बिल्कुल क्लियर है कि यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। सेट ए में दूसरा प्रश्न है, घृत सम मानस थे सुपुनीत। यहाँ पर सम का प्रयोग किया गया है, सम शब्द जहाँ पर आ जाता है वहाँ पर उपमा अलंकार है। समानता जब बताई जाती है तो उपमा अलंकार है। सेट बी में पहला प्रश्न है, सुधर सुधरम सुशील सुजाना। यहाँ फिर से अनुप्रास अलंकार है। सेट बी में दूसरा प्रश्न है, हिम सम पावन किसकी नीति। यहाँ पर फिर से शम शब्द का प्रयोग हुआ है, इसलिए हम उपमा अलंकार का दृश्य यहाँ पर देख सकते हैं। सेट सी में अधिकाई दूर हट जाएगी, यहाँ पर रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। सेट सी में दूसरा प्रश्न है, विश्वविदित विमल विलक्षण योग। यहाँ पर वह की आवृत्ति है, इसलिए अनुप्रास अलंकार है।
इसी प्रकार के और प्रश्नों के लिए देखते रहिए। Thank you for watching.